नमस्कार, हम आज बात कर रहे हैं motivation पर। मैं motivation के लिए कुछ अधिक पढ़कर नहीं आई, दरअसल कभी नहीं पढ़ा, बचपन से नहीं पढ़ा, पर हमेशा मोटिवेटेड रहती हूँ। मैं ऐसा मानती हूँ कि motivation के लिए दो फैक्टर हैं, एक बाहरी और एक आंतरिक। जो हम अभी डिस्कस कर रहे हैं, दरअसल हम बाहर की बात कर रहे हैं, बाहर का motivation. बाहर का motivation एक शॉर्ट टर्म motivation है जो ज़्यादा काम नहीं आता, ज़्यादा काम आता है अंदर का। बाहर के motivation के लिए एक एग्जाम्पल दे सकती हूँ कि मान लीजिए एक कमज़ोर व्यक्ति है, उसे हम कहें कि भाई ये बहुत भारी सामान है, इसे उठा के वहाँ से वहाँ रख दो। मे बी बहुत ज़्यादा कहने पर, जुनून दिलाने पर वो कर भी देगा, कर भी देगा। अब ये निर्भर करता है जुनून किसने दिलाया, उसे मोटिवेट किसने किया। अब इसी व्यक्ति को हम लेके जाएँ एवरेस्ट पे कि चल भाई एवरेस्ट पे चल, अब उसको हम चढ़ा रहे हैं, यकीन मानिए नहीं चल पाएगा। आपके अंदर से आवाज़ आ रही होगी नहीं जा पाएगा, दम तोड़ देगा। क्यों? क्योंकि अंदर से motivation नहीं आ रही ना। तो motivation ज़रूरी है अंदर से आना। अब बात करते हैं अंदर के motivation की। जी हाँ, यही मेरा मूल मुद्दा है। और ये motivation आता है, समय समय पर आता है, हमारे अंदर, हमारे बच्चों में आता है, सब में आता है। लेकिन अब हम बाहर के motivation को सिरे से खारिज कर दें, ये भी गलत है। यहाँ मैं एग्जाम्पल दूंगी तुलसीदास का। तुलसीदास को बाहर से ही motivation मिला था, जिन तुलसी को तुलसीदास बना दिया, गोस्वामी तुलसीदास बना दिया। भीतर के motivation की बात करें तो इसके लिए जब ये आता है ना, तो यहाँ मैं एक बात कहूँगी कि हमारा जो जुनून है वो ऑक्सीजन है और motivation जो है आग है। जब तक ये आग रहती है, जुनून रहेगा तो आग जलती रहती है, जुनून खत्म आग नहीं। तो भीतर का motivation तभी काम करता है। भीतर के motivation आने से ही फिर नरेन विवेकानंद बनता है। भीतर का motivation आता, आता है तब मोहन महात्मा गांधी बनता है। तो ये भीतर का motivation बहुत ज़रूरी है। जिस दिन भीतर का motivation आया, फिर व्यक्ति अपना लक्ष्य बनाता है, उसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक प्लानिंग करता है और उस प्लानिंग के लिए जी जान से जुट जाता है। अब जब वो प्लानिंग बना ली, जी जान से जुट गया, तब ये बाहरी motivation और भीतरी motivation दोनों काम करते हैं। तो motivation सिर्फ देने भर का काम नहीं है, motivation अंदर से जगाने का काम है। तो मैं अंत में यही कहूँगी बस कि हम चाहे कितनी भी motivation की बातें कर लें, लेकिन अगर हमारे अंदर वो जुनून नहीं है, हमारे अंदर ऑक्सीजन नहीं है, तो motivation नहीं आ सकता। एक बात और जोड़ना चाहूँगी, याद आई मुझे। दरअसल मैं सच बताऊँ, मैं कोई स्पीच तैयार करके नहीं आई हूँ और करती भी नहीं हूँ कभी। जो मेरे मन में उस वक्त आता है मैं वही बोलती हूँ। हम अपने बच्चों को हमेशा motivation के लिए, दरअसल motivation बच्चों को ज़्यादा दिया जाता है। हम motivation देने के लिए अपने बच्चों को हमेशा बोलेंगे, बेटा भगत सिंह ने ये किया, महात्मा गांधी ने ये किया, डॉक्टर कलाम ने ये किया।
हम बहुत कुछ बोलते हैं और हमारे बच्चे उस वक्त अंदर ये सोच रहे होते हैं, वो तो बड़े आदमी थे, वो तो बड़े आदमी थे। कारण क्या है? क्योंकि उनका पूरा जीवन हम जानते हैं। सबसे अच्छा तरीका होता है बच्चों को मोटिवेट करने का कि हम अपने ही आसपास के लोगों का एग्ज़ाम्पल उन्हें दें, जिन्हें वो आज देख रहे हैं, जिन्हें वो आज समझ रहे हैं, उनके संघर्ष को अपनी आँखों से देख रहे हैं। फिर अंदर से आवाज़ आती है कि ये कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। तो मैं motivation को इस तरह से लेती हूँ। धन्यवाद।